बारत के यश्शवी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के नेतरत्यूं में आज विकास उनमुखी और कल्यानकारी योजनाव का सीधा और पूरा लाब लोगोगों तक पहुच रहा है प्रधान मंत्री जी के संकल्प और विकास मंत्र सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के एक मजबूत ताकत है Digital India Digital India के समाधान और नवाचार लोगों की जिंदगी को बहतर बनाने में लगातार योगदान दे रहे हैं ऐसे कई प्लाटफॉर्म्स आज भारत को डिजिरली सक्षम समाज के रूप में स्थापित करने में महत्वपोर्ण भूमिका ने भा रहे हैं साथियों, मिनिमम गवर्मेंट, मैक्सिमम गवर्नांस के सिध्धानतों पर चलते हुए सरकार और जनता के बीच, सिस्टम और सुविधाओं के बीच, समच्याओं और सर्विस के बीच, गैप कम करना, इनके बीच की मुष्किले खत्म करना और जन सामान्य की सुविधा बढ़ाना इस समय की मांग रहा है और इसलिए बीचिटल इंडिया सामान्य नागरी को सुविधा और उनके एमपावर्मेंट का एक बहुत ससक्त माध्यम है देश के हर वर्पने, समाज के हर तबके ने टेकनोलोजी आधारत ऐसी कई प्लाटफॉर्म्स को बहुत ही कारेकुशल, प्रभावी और किफायटी तरीके से अपनाया है डिजिटल इंडिया के इसी संकल्प को आगे पढ़ाती एक नई पहल है E-Rupee यह भारत के सबसे सफल्तम पेमेंट प्लाटफॉर्म भीम UPI पर आधारत है E-Rupee, RBI स्वीकरित एक प्रीपेड E-Voucher है जिसे NPCI यानि भारतिया राष्ट्रिय भुकतान निकम ने वित्य सेवा विभाग और बैंकों के सहयोग से विकसित किया है E-Rupee, विशिष्ट सेवा के भुकतान के लिए लाभार्थी को जारी किया जाता है यह एक QR कोड या SMS स्ट्रिंग आधारित E-Voucher है जिसे लाभार्थी के मोबाइल पर भेजा जाता है इस कोड के माध्यम से सेवा प्रदाता के अकाउंट में डायरेक्ट फ़न्ड ट्रांसफर किया जाता है सरकारी संस्थाएं, कॉर्पुरेट या कोई भी सेवा प्रायोजग अपनी पार्टनर बैंक के मदद से E-Rupee Voucher जनेरेट कर सकते हैं सेवा प्रदाता केंद्र पर लाभार्थी E-Rupee के माध्यम से भुकतान कर सकते हैं सेवा प्रदाता केंद्र वाउचर के रूप में मिले QR कोड या SMS को स्कैन करेंगे लाभार्थी के वेरिफिकेशन के लिए एक कोड लाभार्थी के मुबाइल नंबर पर भेजा जाएगा वेरिफिकेशन हो जाने पर तुरंट भुकतान होने की पुष्टी हो सकेगी यह बाउचर कैश्लिस और कॉंटाक्लिस है इसका उप्योग सिर्फ एक बार ही किया जा सकता है यह पूरी तरह से सुरक्षित और विश्वस्निया है लाभार्थियों की निजी जानकारी पूरी तरह से गोपनिया होती है ई रूपी सुनिश्चित करता है सेवाओं की टागेटेड और लीक प्रूफ डिलीवरी वितरण प्रणाली के सरली करण के साथ साथ नियूनतम प्रशासने कलागत ई रूपी सरकारी योजनाओं का लाभ जन सामाने तक पहुँचाने के दिशा में एक क्रांतिकारी पहल है ई रूपी का उप्योग लोग कल्याण हेतू सरकार द्वारा चलाए जा रहे विभिन योजना जिसके तहट निश्चित उद्देश्य की पूर्ती के लिए भूगतान या अनुदान दिया जाता है को सुगमता पूर्वक लागू करने के लिए किया जा सकता है इसका उप्योग निजी संगठनों या किसी व्यक्ति द्वारा लोगों को किसी विशेश प्रायोचिन के तहट लाब देने हेतू भी किया जा सकता है इस दिशा में स्वास्थय और परिवार कल्यान मंत्रालय और राष्ट्रिय स्वास्थय प्राधिकरण के सहयोग से कॉर्परेट्स द्वारा निजी कोविट टीका करण के इंद्र पर टीका करण के भुगतान के लिए इरुपी के पहले उप्योग का आज शुभारम माननिय माननिय प्रधान मंत्री जी के कर कमलों से हो रहा है सच मुझ इरुपी डिजिटल भारत की ओर एक बहुत ही मजबूत कदम है अब माननिय प्रधान मंत्री जी की अनुमती से इरुपी का कोविट नाइंटीन वैक्सिनेशन के लिए शुभारम करेंगे आईए हम आपको ले चलते हैं वैक्सिनेशन सेंटर पर हम जुड़े हैं मुंबई के एक प्राइवट वैक्सिनेशन सेंटर से जहां लाभारती आज पहली बार इस इरुपी वाउचर से कोविट नाइंटीन वैक्सिन के लिए भुक्तान करेंगे हमारी पहली लाभारती अब वैक्सिनेशन काउंटर पर पहुँच गई हैं और वो हॉस्पिरल के करमचारी को अपने मोबाइल में मिले ए रुपी वाउचर को दिखा रही हैं आप अब हम देख रहे हैं कि हास्पिरल के करमचारी क्यूआर कोड के रूप में मिले ए रुपी वाउचर को स्क्यान कर रहे हैं स्क्यान करते ही लाभारती के पास एक वेरिफिकेशन कोड आ जाता है ये वेरिफिकेशन कोड लाभारती हास्पिटल के करमचारी को बताती है वेरिफिकेशन कोड एंटर करते ही ए रूपी वाउचर रिडीम हो गया है और इस तरह उसके वैक्सीन का भुगतान ए रूपी के माध्यम से सफल हो जाता है अब लाभारती कोड नाइंटीन वैक्सीन लगवाने जा रही है जैसा कि हम सब ने देखा ये रूपी के माध्यम से वैक्सीन का भुगतान मात्र कुछ ही मिनट में बिलकुल कैशलेस, कांटैक्टलेस और सुगमता पूरवक हुआ ये रूपी जैसे एक उत्कृष्ट पहल को देश को समर्पित करने के लिए माननिय प्रधान मंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद ये एक क्रांतिकारी पहल है जिसकी अंगिनत संभावनाएं हैं अब हम माननिय प्रधान मंत्री जी को उनके संबोधन के लिए आमंत्रित करते हैं माननिय प्रधान मंत्री जी इस महत्वपूर्ण कारकम में देश भर से जुड़े सभी राजपाल महोदय, लिप्रिनन गवरनर्स, केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे साथी जान, रिजर्ब बैंक के गवरनर, राज्यों के मुख सचीव, अलग-अलग इंडिस्ट्री अस्टोसेशेशन से जुड़े साथी जान, स्टार्ट अप, फिंटेक के दुनिया से जुड़े मेरे इवासाथी, बैंक कों के वरिष्ट अधिकारी गण, और मेरे प्यारे भाईयों और भेनों, आज देश डिजिटल गवरनर्नेंस को एक नया आयाम दे रहा है, यी रुपी वाउचर देश में डिजिटल टांजेक्शन को, डिबीटी को और प्रभावी बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है, इससे तारगेटेड, ट्रांस्परंट और लिकेट फ्री डिलिवरी में, सभी को बड़ी मदद मिलेगी, 21 वी सदी का भारत, आज कैसे आधुनिक टेक्नोलोजी की मदद से आगे बढ़ रहा है, टेक्नोलोजी को लोगों के जीवन में से जोड रहा है, इ रुपी उसका भी एक प्रतीख है, और मुझे खुशी है, कि ये शुरुवात उच समय हो रही है, जब देश आजाजी के 75 वर्ष पर अम्रुत महवत्सों मना रहा है, और ऐसे समय में देश ने फुचरिस्टिक रिफॉर्म का एक और एहम कदम बढ़ाया है, साथियों, सरकार ही नहीं, अगर कोई सामान्य संसा या संगठन किसी के इलाज में, किसी की पढ़ाई में या दूसरे काम के लिए कोई मदद करना चाहता है, तो हो कैश के बजाए यी रुपी दे पाएगा, इससे सुनिश्चित होगा कि उसके द्वारा दिया गया धन, उसी काम में लगा है, जिसके लिए वो राशित दी गई है, अब ही शुरुवाती चरण में, ये योजना देश के हिल्ट सेक्टर से जुड़े बेनिफीट्स पर लागू की जा रही है, मान लिजिए, कोई और्गनाजेशन, सेवा भाव से, सरकार, भारत सरकार के द्वारा जो मुप्त वैक्सिन दी जा रही है, उसका लाब लेना नहीं चाहता है, लेकिन जो प्रावेट अस्पतालों में, जहां कुछ कीमत दे करके वैक्सिन चल रही है, उसमें देना बेजना चाहता है, अगर वो सो गरीबों को वैक्षिन लगवाने के उसकी इच्छा है, तो वो उन सो गरीबों को E-Rupi voucher दे सकता है, E-Rupi voucher ये सुनिश्च करेगा कि उसका इस्तेमाल वैक्षिन लगवाने में ही हो, किसी और काम में नहीं, समय के साथ इस पे और भी चीजें जूरती चली जाएगी, जैसे कोई किसी के इलाज पर खर्च करना चाहता है, कोई टीबी के मरीज को सही दवाओं और भोजन के लिए आर्थिक मदद देना चाहता है, या फिर बच्चों को, गर्बबती महलाओं को भोजन और परियावरन से जुरी दूसरी सुविधाय पहुचाना चाहता है, तो यी रूपी उनके लिए बहुत मददगार साबित होगा, यानि यी रूपी एक तरह से परसन के साथ साथ परपज स्पेसिपिक भी है, जिस मकसद से कोई मदद या कोई बेनिफिट दिया जा रहा है, वो उसी के लिए प्रयोग होगा, ये यी रूपी सुनिश्चित करने वाला है, कोई अगर चाहेगा कि वो वृद्धास्रम में 20 नए बेड लगवाना चाहता है, तो ये रूपी वावचर उसकी मदद करेगा, कोई किसी छेत्र में 50 गरीबों के लिए भोजन की ववस्ता करना चाहता है, तो ये रूपी वावचर उसकी मदद करेगा, अगर कोई गौशाला में चारे की ववस्ता करना चाहता है, तो ये रूपी वावचर उसकी भी मदद करेगा, इसे अगर राष्ट्रिय परिक्षम में देखें, तो अगर सरकार द्वारा किताबों के लिए पैसा भेजा गया है, तो ये रूपी ये सुनिश्चित करेगा कि किताबे ही खरीद दी जाएं, अगर यूनिफॉर्म के लिए पैसा भेजा है, तो उससे यूनिफॉर्म ही खरीद दी जाएं, अगर सब्सिडाइज खाद के लिए मदद की है, तो वो खाद खरीदने के लिए ही काम आएं, गर्बवदी महलाओं के लिए दिये गए कैश्व से, सिर्फ पोशक आहार ही खरीदा जा सके, यानि पैसा देने के बाद, हम उसका जो इस्तमाल चाहते हैं, यी रूपी वावचर उसे सिद्ध करेगा। इसलिए भारत के लिए टेक्नोलोजी का क्या काम, जब हमारी सरकार टेक्नोलोजी को मिशन बनाने की बात करती थी, तो बहुत से राजनेता, कुछ खास किसम के एक्सपर्ट उस पर सवाल खड़ा करते थे। लेकिन आज देश ने उन लोगों की सोच को नकारा भी है और गलत भी साबित किया है। आज देश की सोच अलग है, नहीं है। आज हम टेक्नोलोजी को गरीबों की मदद के, उनकी प्रगती के एक टूल के रुप में देख रहे हैं। आज दुनिया देख रही हैं, कैसे भारत में टेक्नोलोजी पारदर्शिता और इमानदारी ला रही है। कैसे टेक्नोलोजी नए अवसरों को पैदा करने में उन्हें गरीबों को सुलब बनाने का काम कर रही है। और कैसे टेक्नोलोजी सरकार और लाल फिता साही पर सामान्य मानवी की निर्भरता को कम कर रही है। आप आज के ही यूनिक प्रोड़क्ट को देखिए। आज हम यहां तक इसलिए पोँचे हैं क्योंकि देश ने जनदन खातों को खोलने उन्हें मोबाइल और आधार से जोडने और जैम जैसी व्यवस्ता के लिए वर्षों महनत की हैं। जब जैम को शुरू किया गया था तब बहुत से लोग इसके महत्व को नहीं समझ पा रहे थे। लेकिन इसकी एहमियत को हमने लॉकडाउन के समय देखा। जब दुनिया के बड़े बड़े देश परिशान थे कि लॉकडाउन में कैसे अपने गरीबों की मदद करें। लेकिन भारत के पास एक पूरी व्यवस्ता तैयार थी है। दूसरे देश अपने यहां के पोस्ट ओफिस और बैंक खुलवा रहे थे। तो वहीं भारत महिलाओं के बैंक खातों में सीधे आर्थिक मदद भेज रहा था। भारत में अब तक डायरेक बैनिफिट ट्रांसपर के जरिये करिब साड़े सत्रह लाक करोड रुपिये सीधे लाभारतियों के खातों में बेजे जा चुके हैं। आज केंद्र सरकार तीन सो से जादा योजनाओं का लाभ डिबीटी के माधियम से डायरेक बैनिफिट ट्रांसपर के माधियम से लोगों तक पहुँचा रही है। लगबग 90 करोड देशमाचियों को इसके तहट किसने किसी रुप में लाभ हो रहा है। राशन हो, LPG गैस हो, इलाज हो, स्कॉलर्शिप हो, पैंशन हो, मजदुरी हो, गर बना ले के लिए मदद हो, ऐसे अनेक लाभ डिबीटी से मिल रहे हैं। PM किसान सम्मान निधी के तहट 1,35,000 करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक एकाउंट में पहुँचाए गए हैं। इस बार तो किसानों से जो गेहूं की सरकारी खरीद हुई हैं, उसका लगभग 85,000 करोड रुपिये सीधा किसानों के बैंक खातों में ही ट्रास्पर किया गया है। इन सारे प्रयोगों का बहुत बड़ा लाब ये हुआ है कि देश के करीब करीब पौने दो लाग करोड रुपिये से अधीक गलत हाथों में जाने से बचे हैं। साथियों, भारत आज दुनिया को दिखा रहा है कि टेक्नोलोजी को एड़ अप करने में उससे जुड़ने में वो किसी से भी पीछे नहीं है। इनोवेशन की बात हो, सर्विस लिलिवरी में टेक्नोलोजी के इस्तमाल हो, भारत दुनिया के बड़े देशों के साथ मिलकर गलोबल लीडर्शिप देने की ख्षमता रखता है। पिछले साथ सालों में भारत ने अपनी प्रगती को जो गती दी है, उसमें टेक्नोलोजी के सही इस्तवाल की बड़ी भूमिका है। आप सोचिए, क्या आठ दस साल पहले किसी ने कलपना की थी, कि टोल बूत पर करोडो गाडियां बीना किसी फीजिकल ट्राजिक्शन के लेंदेन से निकलेगी। आज के फास्ट्रेक्श से ये संबव हुआ है। आठ दस साल किस पहले किसी ने सोचा था कि हमारे सर्टिफिकेट्स, डॉक्यमेंट्स हर समय डीजिटली हमारी जेब में होंगे और हर जगह एक क्लिक पर इस्तिमाल हो पाएंगे। आज ये डीजी लॉकर से मुम्किन है। क्या आठ दस साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में MSME सेक्टर के उद्यमियों को सिर्फ 59 मिनिट में लोन एप्रू हो पाएगा। आज भारत में ये भी मुम्किन है। और इसी तरह आठ दस साल पहले क्या आपने सोचा था कि आप किसी काम के लिए एक डीजिटल वावतर भेजेंगे और काम हो जाएगा। आज ये भी ई रूपी के जरिये मुम्किन हो चुका है। मैंसे कितने ही उदहां आपको गिना सकता हूँ। इस महमारी के दोरान भी देश ने टेक्निक की ताकत को महसूस किया है। आरोग्य सेतु एप का उदहान भी हमारे सामने है। आज ये एप सबसे जादा डाउनलोडेड एप में से एक है। इसी तरह कोविन पोर्टल भी आज हमारे वेक्सिनेशन प्रोग्रेम में, वेक्सिनेशन सेंटर के चैन में, रेजिस्ट्रेशन में, वेक्सिन सेटिफिकेट प्राप्त करने में, देश वाच्चों की बड़ी मदद कर रहा है। पुरानी व्यवस्ता चल रही होती, तो वेक्सिनेशन लगवाने के बाद, सेटिफिकेट के लिए दोड़ना पढ़ता रहोता हुआ। दुनिया के कई बड़े देशों में भी आज पेपर पर हाथ से लिख करके सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। लेकिन भारत के लोग एक क्लिक में डिजिटल सर्टिफिकेट डाउनलोड कर रहे हैं। इसलिए आज भारत का कोविन सिस्टिम दुनिया के कई देशों को आकर्षित कर रहा है। भारत इसे दुनिया के साथ साज़ा भी कर रहा है। साथियों मुझे याद है कि चार साल पहले जब भीम एप लॉंच किया गया था तब मैंने कहा था कि वो दिन दूर नहीं जब अधिकाउच बिजनेस टांजिक्शन नोट और सिक्कों के बजाए डिजिटली होंगे। तब मैंने ये भी कहा था कि इस बड़लाव से सबसे अधीक गरीवों, बंचीतों, छोटे व्यापारियों, किसानों, आदिवास्यों का ससक्तिकर होगा, वो एमपावर होंगे। आज हम ये साक्षात अनुभव कर रहे हैं। हर महिने UPI ट्रांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। जुलाई महिने में तीन सो करोड से अधिक ट्रांजेक्शन UPI से हुए हैं, जिसमें छे लाग करोड रुपिय का लेंदेन हुआ है। आज चाय, जूस और फल सबजी का ठेला लगाने वाले भी इसका उप्योग कर रहे हैं। वहीं भारत का रुपे काण भी देश का गवरो भड़ा रहा है। सिंगापोर भुटान में भी इसे लौंच किया जा चुका है। आज देश में 66 करोड रुपे काण है और देश में 1000 करोड रुपिय का ट्रांजेक्शन रुपे काण से भी हो रहा है। इस काण ने गरीब को भी सशक्त किया है। उसे इस भावना से भरा है कि वो भी अपने पास डेबिट काण रख सकता है। उसका इस्तिमार कर सकता है। साथियों टेक्नोलोजी कैसे गरीबों को सशक्त करती हैं। इसका एक और उदार है। PM स्वनिदी योजना हमारे देश में तो रेहडी पट्री वाले ठेला चलाने वाले भाई बहन हैं। उनके financial inclusion के बारे में पहले कभी नहीं सोचा गया था। अपना काम आगे बढाने के लिए उन्हें बैंक से मदद मिलना असंबव था। जब digital transaction की कोई history ही न हो, कोई document न हो, तो बैंक से loan लेने के लिए हमारे रेहडी पट्री वाले साथ ही पहला कदम पी नहीं बढ़ा पाते से। इसी को समझते हुए हमारी सरकार ने PM स्वन निदी योजना की शुरुवात की। आज देश के छोटे बड़े शहरों में 23 लाग से अधिक रेहडी पट्री और ठेले वालों को इस योजना के तहर्र मदद दी गई है। इसी कोरोना काल में करीब करीब 2300 करोड रुपिये उन्हें दिये गए हैं। ये गरीब साथी अब डिजिटल ट्रांजेक्शन कर रहे हैं और अपना लोन चुका रहे हैं। यानि अब उनके लेंदेन की एक डिजिटल हिस्ट्री बन रही है। PM स्वनीधी में ये व्यवस्ता की गई है कि 10,000 रुपे का पहला लोन चुकाने पर 20,000 का दूसरा लोन और दूसरा लोन चुकाने पर 50,000 का तीसरा लोन रहेडी पट्री वाले साथ्यों को दिया जाएगा। आपको जानकर खुशी होगी कि आज सेंकडो रहेडी पट्री और ठेले वाले भाई भैन अब तीसरा लोन प्राप्त करने की दिशा में आगे बट रहे हैं। साथियों, देश में डिजिटल इंफ्रास्रक्चर और डिजिटल ट्रांजेक्शन के लिए जो काम पिछले 6-7 वर्षों में हुआ है, उसका लोहा आज दुनिया भी मान रही है। विशेश कर भारत में फिंटेक का बहुत बड़ा आधार तयार हुआ है। ऐसा आधार तो बड़े बड़े देशों में भी नहीं है। देश वाचियों का पॉजिटिव माइंड सेट, फिंटेक सलुशन को एड़ाप करने की उनकी ख्षमता भी असीम है। इसलिए ये आज भारत के युवाओं, भारत के स्टार्ट अप इकोसिस्टिम के लिए भी बहतरीन मोका है। भारत के स्टार्ट अप के लिए फिंटेक में अनेको संभावना हैं। साथियों, मुझे विश्वाथ हैं कि ए रुपी वाउचर भी सफलता के नए अध्याय लिखेगा। इसमें हमारे बैंकों और हमारे पेवेंट गेटवे का बहुत बड़ा रोल है। हमारे सैंकडो प्राइवेट अस्पतालों, कॉर्पोरेट्स, उद्योजगत, एंजियोज और दूसरे संस्थानों ने भी इसको लेकर बहुत रुची दिखाई हैं। मेरा राज्य सरकारों से भी आगरह हैं कि अपनी योजनाओं का सटीक और संपूनलाब सुनिश्चित करने के लिए यी रूपी का अधिक से अधिक उप्योग करें। मुझे विश्वास हैं कि हम सभी की ऐसी ही सार्थक साजयदारी एक इमानदार और पारदर्शी ववस्ता के निर्मान को और गती देगी। एक बार फिर सभी देश्वास्यों को इस बड़े रिफॉर्म के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं। बहुत-बहुत शुब कामना हैं। धन्यवाद।